नमस्कार, मैं हूं सना फिरोज और आप देख रहे हैं City Post live. बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार ने 2018 में कई सुपरहिट फिल्में देकर अपने फैंस को खुश कर दिया और अब 2019 भी अपने नाम करने की तैयारी में लगे हुए हैं। साल 2018 में उनकी तीन फिल्में पैडमैन, गोल्ड और 2.0 रिलीज हुई। तीनों ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया और इस साल भी अक्षय कुमार अपनी 5 फिल्में लेकर आ रहे हैं, जिसमें गुडन्यूज़, केसरी, मिशन मंगल, हाउसफुल 4 और सूर्यवंशी शामिल है। अक्षय की क्रिसमस के मौके पर आने वाली फिल्म सूर्यवंशी का लोगों को बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि इस बार कुछ बेहद धमाकेदार देखने को मिलने वाला है। जी हां, आपको बता दें कि famous action director Rohit Shetty इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे। ऐसे में तो ये साफ है कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन जरूर कुछ धमाकेदार लेकर आएगा। खबर है कि इस फिल्म में अक्षय कुमार एटीएस ऑफिसर के किरदार में नजर आएंगे। इस फिल्म को लेकर आगे का काम हो रहा है। हाल ही में खबरें आई थी कि इस फिल्म में अक्षय के साथ कटरीना कैफ नजर आने वाली हैं। दोनों तीस मार खान में आखिरी बार साथ नजर आए थे, जहां 9 साल बाद ये दोनों फिर वापसी कर रहे हैं। ये खबर सुनकर फैंस तो खुशी के मारे उछल पड़े थे, लेकिन रोहित शेट्टी ने ये साफ कर दिया कि ये केवल अफवाह थी और अभी इस बारे में कुछ भी तय नहीं हुआ है। अभी फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है। आपको बता दें कि पहली बार रोहित और अक्षय साथ में काम करने जा रहे हैं। कहा यह भी जा रहा है कि इस फिल्म में सिम्बा यानी कि रणवीर सिंह और सिंघम यानी कि अजय देवगन का कैमियो भी होगा। ऐसे में इन तीनों बड़े एक्टर्स को एक ही स्क्रीन पर देखना वाकई धमाकेदार होने वाला है। अब इंतजार है तो सिर्फ इस फिल्म के पर्दे पर आने का। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहें और पढ़ते रहें citypostlive.com। नमस्कार।